जियो पॉलिटिकल टेंशन्स के चलते अंतराश्ची बजार में गेहूं की कीमतों में लगातार तेजी देखने को मिली है घरेलू लेवल पर भी भविश्य में दाम बढ़ने की आशंका के चलते कारोबारियों के द्वारा किसानों से गेहूं उनके खेट सही जादा भाव में खरीद लिये जा रही है इससे सरकारी एजेंसियों के पास स्टॉक की कमी हो सकती है जिस तरह की परिस्थीतियां दुनिया भर में बनी हैं उसे देखतवे एक्सपर्ट का कहना है कि सरकार को गेहूं निर्यात को लेकर एक बार फिर विचार कर लेना चाहिए बड़े कारुबारियों द्वारा खेत से ही गेहूं उठा लेने के चलते आगे देश में सप्लाई पर असर पड़ सकता है इससे आने वाले दिनों में सरकार को ही दोगुने भाव पर गेहूं आयात करना पड़ सकता है जिसका असर सीधे सीधे आम आदमी को ही होगा अभी सरकार गेहूं का निर्यात कर रही है लेगिन आगे हो सकता है कि भारत को गेहूं का आयात जादा भाव पर करना पड़ जाए भविश्य में दाम बढ़ने के अनुमान से बड़े कारुबारी खेत से ही गेहूं खरीद कर स्टॉक कर रही है किसानों को भी जादा भाव मिल जा रहा है ऐसे में देश में गेहूं की सप्लाई कम है और आगे और भी कम हो सकती है वहीं अगर कोविड की चौती लहर फिर आ गई तो गरीवों को बाठने के लिए जादा स्टॉक की वजहां से दवाव और बढ़ेगा 2022 में भारत से गेहूं का निर्याद 10-15 मिलियन मैट्रिक टन के दायरे में हो सकता है भारतिय वेपारियों ने अपरेल से जुलाई की अवधी के दोरान पहले ही 3-3.5 मिलियन मैट्रिक टन गेहूं निर्याद का अनुबंद कर लिया है बंदर गाहों से निकटता और आसान आवध जाही की वजह से गेहूं की अधिक्तम मातरा गुजरात, राजिस्तान और मद्यप्रदेश से भेजी जाएगी किसानों को जादा भाव मिलने से खुले बजार में गेहूं की मांग बढ़ी है किसान सरकारी एजेंसियों के बजाए नीजी कारोबारियों को गेहूं की बिक्री करने की तरजी दे रही है ऐसी रिपोर्ट्स भी आ रही है कि नीजी कंपनियों के दोआरा निर्यात के लिए एग्रेसीव तरीके से गेहूं की खरीदारी की जा रही है जिस से सरकारी खरीद में गिरावट देखने को मिल सकती है सरकारी गुदामू में गेहूं का स्टॉक बहुत कम बचा है वही अधिक तापमान के चलते इल्ड पर भी असर हुआ है पंजाब, हरियाना, उत्तर प्रदेश और राजिस्थान के प्रमुग गेहूं उत्पादक छेतरों में समानने से अधिक तापमान और लंबे समय तक शुषक रहने की वज़ा से गेहूं की फसल की उत्पादकता पर असर पड़ा है कुछ जानकारू का मानना है कि फसल वर्ष 2022-23 में गेहूं का उत्पादन पुर्वानुमान 111.3 मिलियन मेट्रिक टन की तुलना में घटकर 95-100 मिलियन मेट्रिक टन रहेगा जो साल 2021-22 के 109.5 मिलियन मेट्रिक टन उत्पादन के मुकाबले काफी कम है 17 अपरेल 2022 तक गेहूं की खरीद 69.24 लाक मेट्रिक टन तक हो चुकी है जो की सालाना आधार पर 49 फीजदी कम है जबकि एक साल पहले की समान अवदी में 102 लाक टन गेहूं की सरकारी खरीद हुई थी राज्यवार आखडों को देखते हुए तो मध्यप्रदेश में 8.99 लाक मेट्रिक टन पंजाब में 32.17 लाक मेट्रिक टन हरियाना में 27.76 लाक मेट्रिक टन और उत्तरप्रदेश में 0.3 शुन्य लाक मेट्रिक टन गेहूं की खरीद हो चुकी है एक अप्रेल 2022 तक भारत सरकार के पास गेहूं का कैरी फॉवर्ट स्टॉक सालाना आधार पर 30.4 फीजदी और मासिक आधार पर 19 फीजदी कम रहकर 18.99 मेट्रिक टन दर्च किया गया था और ये हमारे 20.5 मेट्रिक टन के अनुमान से भी काफी कम है अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं बिग ब्लिस दस मिनट में लाएगा आपके घर दूद और दही बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान